नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं देश का सर्वाधिक देखे जाने वाला कार्यक्रम aar paar. क्या मोदी के विरोध में देशहित को ताक पर रखा जा रहा है? क्या मोदी के विरोध में आतंकवाद का समर्थन किया जा रहा है? क्या मोदी के विरोध में कट्टर सोच को हवा दी जा रही है? यह गंभीर सवाल है, इसलिए मैं आज इसे उठा रहा हूं क्योंकि मोदी विरोध का एजेंडा इतना ऑब्वियस हो चुका है कि भारतीय जनता पार्टी नहीं बल्कि खुद कांग्रेस के एक बड़े नेता कह रहे हैं कि विपक्ष के कुछ नेता मोदी से इतनी नफरत करते हैं, इतनी नफरत करते हैं कि वो मोदी को हटाने के लिए हमास की शरण में भी जा सकते हैं। ये बीजेपी नहीं, ये एनडीए नहीं, ये कांग्रेस के नेता कह रहे हैं। और ये बात कोई और नहीं, एक बड़े मुस्लिम धर्मगुरु की है जो कि कांग्रेस के बड़े समर्थक माने जाते हैं। वो एक ही सांस में मोदी को जालिम और हमास को हीरो बता रहे हैं। अपने देश में मोदी को तानाशाह बताया जाता है और गाजा वालों को सलाम भेजा जाता है। वैसे आज जो हो रहा है वो कोई नई बात नहीं है, कोई नवेली बात नहीं है। कांग्रेस के एक नेता तो आतंकी मुल्क पाकिस्तान से मोदी को हटाने की अपील कर चुके हैं। तो सवाल यह है कि क्या मोदी विरोध का दायरा अब सीमा लांघ चुका है? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। कट्टर सोच लेकिन मोदी का विरोध, आज का aar paar इसी पर व्यूअर्स।
कोई हमास को हीरो बता रहा है,
हमास आतंकवादी कैसे हो गया?
कोई हमास के शासन वाले गाजा को लाखों सलाम भेज रहा है,
लाखों सलाम वो गाजा के बहादुरों पर। वो शैतान नेतन्याहू जालिम है, वॉर क्रिमिनल है वो।
कोई रूहानी रिश्ता जोड़ रहा है,
हम हिंदुस्तान के हिंदुस्तानी हैं, लेकिन हमारा रूहानी ताल्लुक अपनी कौम से है, तो उनके लिए हमारे दुआ दुआ करने से मैं कोई नहीं रोक सकता।
तो कोई फलस्तीन के बहाने कश्मीर की आजादी का ख्वाब पाल रहा है।
जब तक पैलेस्टीन, कश्मीर और ऐसे तमाम राज्य, तमाम कंट्रीज रिहा नहीं होते, आजाद नहीं होते, ये लड़ाई हमारी चलती रहेगी।
जरा सोचिए ये क्यों हो रहा है? गाजा या फिर हमास के समर्थन में खड़े ये तमाम चेहरे मोदी विरोध का पोस्टर बॉय कहे जाते हैं। इनका एजेंडा सिर्फ एक है, मोदी का विरोध।
लेकिन भारत में आतंकियों का महिमा मंडन नई बात नहीं है। लालू यादव दो हज़ार पाँच के बिहार चुनाव के दौरान प्रचार के लिए आतंकी ओसामा बिन लादेन के हमशक्ल को अपने साथ लेकर चलते थे। लेकिन भारत में चल रही सियासत और हमास के समर्थन के बीच ईरान के सबसे पावरफुल धार्मिक नेता अयातुल्लाह खामेनेई ने दुनिया भर के मुसलमानों को उकसाते हुए कहा है, दुनिया के मुसलमानों को कोई रोक नहीं पाएगा। वैसे ये भी दिलचस्प है कि इस्लाम के नाम पर दुनिया भर से गाजा और फिलिस्तीन को समर्थन के दावे के बीच जॉर्डन और इजिप्ट ने फिलिस्तीन के शरणार्थियों के लिए अपने दरवाजे बंद कर दिए हैं। लेकिन आज बड़ा सवाल है कि क्या भारत में बैठे कुछ लोग सिर्फ और सिर्फ मोदी विरोध में हमास के आतंकियों के साथ खड़े हो गए हैं? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, कट्टर सोच, मोदी का विरोध।
और व्यूअर्स, अब वक्त है aar paar के सुप्रसिद्ध विश्लेषण का। आइए नजर डालते हैं कौम के नाम पर ग्लोबल एजेंडा ध्वस्त करने वाला विश्लेषण। पहला फैक्ट, गाजा और फिलिस्तीन के नाम पर दुनिया भर के मुसलमानों को उकसाया जा रहा है। Fact number two which is very important to note. दूसरा फैक्ट क्या है? ईरान के सबसे पावरफुल नेता, धार्मिक नेता आयतुल्लाह खोमेनी ने कहा है कि दुनिया के मुसलमानों को कोई रोक नहीं पाएगा, यह कहा गया है, यह सीधे तौर पर कहा गया है। तीसरा फैक्ट, israel में हुए नरसंहार पर खामोशी थी, गाजा के हमले पर खूब खूब हंगामा मचाया गया। क्यों आखिरकार israel पर पहले अटैक हुआ? अटैक करने के लिए हमास के आतंकी गए थे, वो उनकी टेरिटरी भी नहीं थी, वो लोगों को डराने गए थे, बच्चों औरतों को बंदी बनाया गया। आज के दिन पे भी हमास के पास, गाजा के पास israel के कई बंधक हैं। चौथा फैक्ट, भारत के कुछ नेताओं ने भी गाजा वालों से रूहानी रिश्ता जोड़ डाला है। गाजा के कथित बहादुरों को भारत से सलाम भेजा गया है। क्या वो जो बहादुर है गाजा के, वो हमास के आतंकी हैं? बढ़ता हूं आगे, पांचवा फैक्ट, और यह बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करिए और रिकॉर्ड भी करिए। पांचवा फैक्ट, जॉर्डन और इजिप्ट ने फिलिस्तीन के शरणार्थियों के लिए अपने दरवाजे बंद कर दिए हैं। अगर रूहानी रिश्ता है, अगर धार्मिक मामला है, तो ये इस्लामिक देश क्यों नहीं दरवाजा खोलते? इस दुनिया में सत्तावन इस्लामिक देश है। पॉइंट नंबर टू, पांचवें फैक्ट के अंदर, इस देश दुनिया में सत्तावन इस्लामिक देश है और एक ने भी फिलिस्तानी फिलिस्तीनियों को शरण नहीं दी है। पॉइंट यही है कि सत्तावन इस्लामिक देश हैं और बहुत मजबूत देश हैं, आर्थिक तौर पर उनमें से कई मजबूत देश हैं, कुछ नहीं भी होंगे, लेकिन एक ने भी एक ने भी फिलिस्तीन के लोगों को क्या राहत दी। और मैं आपको आंकड़ा दूंगा कितने लोग हैं फिलिस्तीन के। अगर सत्तावन इस्लामिक देश ले ले तो कुल पैंतीस हजार लोग एक देश में नहीं आ पाते हैं। बढ़ता हूं मैं आगे। बड़ा सवाल क्या है, गाजा और फिलिस्तीन के लोगों से प्यार तो साथ रखने से क्यों है इंकार? और भारत में कुछ लोग इसी वजह से मोदी विरोध का एजेंडा बड़ा कर रहे हैं, कट्टर कर रहे हैं। मेरे साथ बात करने के लिए कौन कौन जुड़ रहा है? मेरे